दोस्तों, कुड़ी सैटरडे सैटरडे करती रही और इसी चक्कर में सारे सैटरडे निकल गए और अब आ गया है साल का आखिरी शनिवार, जहां पे मैं लेके आ गया हूं आपके लिए टेक वर्ल्ड के बहुत सारे interesting Updates इसी ब्रांड न्यू WTF episode में। देखते हैं क्या कुछ हुआ, कैसा हुआ, कहां हुआ, किधर हुआ और कितना हुआ। हम देखते हैं आखिर क्या रही टेक वर्ल्ड की सारी खबरें पिछले पूरे हफ्ते में। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Technical Guruji. चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों को पल पल दिल के पास तुम रहती हो, ये एक अलग बात है, और पल पल लॉन्च के पास लीक मिलते रहते हैं, ये दूसरी बात है। और यहां पे अभी हमको लीक्स मिल रहे हैं सैमसंग के गैलेक्सी S24 series के लॉन्च जो है वो होने वाला है सेवनटीन्थ ऑफ जनवरी, और अभी कैमरा मॉड्यूल जो है S24 Ultra का वो लीक हो गया है। And as per the reports इस बार सैमसंग 10x वाला जूम नहीं देने वाला है। अब अगर आप जूम वाली फोटोज के फैन थे तो घबराइए मत, क्योंकि आपको मिलने वाला है और ज्यादा इंप्रूव्ड 5x optical zoom, और इसका जो कैमरा सेंसर है वो होने वाला है 50 मेगापिक्सल्स का। अगर आप याद करते हो तो 10x zoom was with 10 megapixel camera. तो अब सैमसंग आपको और एडवांस्ड एक कैमरा सिस्टम देने वाला है अपने अपकमिंग S24 Ultra में। I am looking forward to कि भाई क्या होने वाली है photo quality, because last year, in fact this year, this phone was a champion. साथ में खैर कुछ और लीक्स भी निकल के आए हैं कि गैलेक्सी एआई जो है वो बहुत अलग तरीके से ट्रांसफॉर्म करने वाला है पूरा एक्सपीरियंस। और इनफैक्ट अगर आपको बजट फोन्स का इंतजार था तो सैमसंग ने अभी क्रिसमस के टाइम पे नो त्योहार का पूरा मजा उठाते हुए आपके लिए India में दो नए फोन सैमसंग गैलेक्सी A15 और A25 को भी लॉन्च कर दिया है। I am gonna go to San Jose या सोल या सैन फ्रांसिस्को या न्यूयॉर्क, देखते हैं जहां पे भी सैमसंग लॉन्च करेगा इस फोन को। 24 सीरीज की बात कर रहा हूं, I will be there on ground पता लगाने के लिए कि सैमसंग नए फोन्स में क्या कुछ नया लॉन्च करता है। तो जस्ट इमेजिन यार कि आप अपने फोन में कुछ इमर्सिव तरीके से खोए हुए हैं, रील पे रील स्क्रॉल किए जा रहे हैं, कुछ जो है वो जूम कर करके देखे जा रहे हैं, और अचानक से आपका फोन जो है वो अटक जाए तो, रुक जाए तो, चलते चलते बिना किसी चीज के। तो यहां पे कुछ ऐसा ही हुआ भैया यूएस में, जहां पे एक स्कूल में ना एक स्पेशल डिवाइस से एक स्टूडेंट ने अपने आसपास के बहुत सारे आईफोन्स को ऐसे डिसेबल कर दिया।
तो सुधर जाओ, सुन लो मेरी बात, ठीक है? थोड़े मैनर्स सीख लो, एटिकेट सीख लो, तमीज सीख लो।
अब खैर यहाँ पे जो कार्रवाई होनी है वो तो होगी, लेकिन I think कार्रवाई Apple को करनी पड़ेगी अपने फोन्स की सिक्योरिटी को लेके, because ये जो भी अपडेट निकला है भाई, इमेजिन कि किसी के पास में कोई ऐसे डिवाइस लेके घूम रहा है और भैया सबके फोन्स जो है वो अटकते जा रहे हैं। मतलब you know this could be a potential thing. वैसे लगता है कि Apple कुछ नया करने वाला है in the field of AI, because Apple collaborate करने वाला है विद मल्टीपल न्यूज पब्लिकेशंस, और आप जो है वो देखेंगे जनरेटिव एआई के फील्ड में Apple कुछ तो लेके आ सकता है। अब इसका नाम एग्जैक्टली क्या होगा, this remains to be a question. वैसे नाम मैं बता सकता हूँ, नाम could be I smart, yes, ऐसा Apple क्या पता लॉन्च कर दे।
खाओ माँ कसम।
वैसे Apple का जो विजन प्रो है वो फाइनली एज पर लीक सभी सामने आने वाला है जनवरी लास्ट वीक या फिर फरवरी फर्स्ट वीक तक। और Apple इस पूरे साल भर के लिए तैयार करके बैठा है पांच लाख विजन प्रो डिवाइसेस। बहुत ज्यादा पैसा कमाने वाला है Apple. कंफर्म हो गई। हाँ दोस्तों, ट्रेन टिकट की बात नहीं कर रहा हूं, I am talking about the launch date of OnePlus 12 series और डेट कंफर्म हो चुकी है ट्वेंटी थर्ड ऑफ जनवरी। हमको मिलने वाला है OnePlus 12 और साथ में होगा OnePlus 12R। और यहाँ पे फोन्स की जो प्राइस है उसकी भी स्पेकुलेशंस लगना स्टार्ट हो चुके हैं, जहाँ पे जो 12R है वो अप्रॉक्सीमेटली 45,000 रुपीस तक जो आपको देखने को मिल सकता है और जो OnePlus 12 है वो looks like between sixty sixty five thousand rupees. और फोन्स काफ़ी प्रॉमिसिंग लगते हैं। I mean OnePlus 12 तो डेफिनेटली लगता है कि बहुत एक लेवल अप जाने वाला है, कंसिडरिंग OnePlus ने जो इंप्रूवमेंट्स किए हैं पूरे साल भर में, उनका अभी जो है वो अपने होमवर्क में पूरा इस्तेमाल किया होगा OnePlus ने। और देखते हैं कि जो 12R है वो कितने लोगों को अपील करता है, because एक बहुत ही तगड़ा वैल्यू फ्लैगशिप मिलने वाला है from OnePlus. Are you waiting for twenty third January? मैं तो कर रहा हूं इंतजार, नीचे कमेंट करते हुए जरूर बताना। दोस्तों अगर एक कोई ऐसा फोन है जो खींचता है बहुत ही तगड़ी फोटोज और देता है पूरा वो आर्टिस्टिक बोके वाला मजा, तो इसमें कोई डाउट नहीं है कि आपके दिमाग में नाम आएगा वीवो की एक्स सीरीज के लेके।
बात तो सही है।
अभी देखो वीवो India में लॉन्च करने वाला है एक्स हंड्रेड और एक्स हंड्रेड प्रो को फोर्थ ऑफ जनवरी, बट मैं आपसे बात कर रहा हूं और फ्यूचर में आने वाले एक्स हंड्रेड प्रो प्लस के बारे में, जहां पे भैया कुछ स्पेसिफिकेशंस लीक हुई हैं और इस फोन में होगा 200 मेगापिक्सल्स का पेरिस्कोप वाला कैमरा। I mean दिमाग में मैं डाइजेस्ट नहीं कर पा रहा हूं कि वीवो कितना कैमरा घुसाएगा एक फोन में। बाद में पता चलता है कि भैया कैमरा पकड़ के उसके अंदर फोन डाल दिया, मतलब I have no idea कितना ज्यादा इंसेन तरीके से कैमरास जो है वो डेवलप होने वाले हैं स्मार्टफोन्स के 2024 में। और इनफैक्ट खैर वीवो का जो एक्स फोल्ड 3 है वो भी लीक हुआ है, जहां पे मालूम चलता है कि आखिर इसके अंदर क्या बेसिक कुछ स्पेक्स वगैरह होने वाली हैं। बट India में तो अभी के लिए फोल्डिंग फोन्स की अगर हम बात करते हैं तो Samsung is the king. OnePlus ने बहुत अच्छी शुरुआत की ओपन के साथ में, और बाकी देखते हैं ब्रांड्स कैसे अपने आप को एस्टैब्लिश कर पाते हैं। Gaming is what I love and games is what I have. जी हाँ दोस्तों, गेमर्स जो है उनका यही समझ लो दिल कहता है कि उनके पास में सारी संपत्ति मिला के यादें हैं गेमिंग की और गेम्स खेलते हैं, काफ़ी मज़ा भी आता है गेमिंग को लेके। और इसी सोच के साथ एसुस जो है वो आर ओ जी फोन्स हर साल लेके आता है कि भाई जो गेमर्स है ना उनके लिए फ़ोन बनाना है बहुत ही तगड़ा धमाकेदार। और इस बार लगता है कुछ ऐसा ही होने वाला है, साल की शुरुआत में ही 9 तारीख को मिल जाएगा हमको एसुस की तरफ से R O G 8 lineup. Looks like कि बहुत ही तगड़ी परफॉर्मेंस मिलने वाली है from gaming point of view. और ओवरऑल जो फोन है वो शायद I mean performance जो है वो आर ओ जी में इतनी होती है, जैसे कैरी बोलता है कि मतलब घोड़े भागते हुए देखें उससे भी तेज।
चील को नीचे आते देखा है उससे भी तेज। तो अभी लुक्स लाइक कि आरओजी सीरीज कुछ ऐसा ही करने वाला है नाइन्थ ऑफ जनवरी को। दोस्तों what is one common thing between WhatsApp, Instagram and Facebook? आपका जवाब निकलेगा Meta. And if I ask what is the difference between WhatsApp, Instagram and Facebook, आप सोचते रह जाओगे, बट लगता नहीं है कि आप कुछ अंतर बता पाओगे,
हाँ
तू नहीं भाई, ये क्या नाम है तेरा?
मैं?
हाँ तू।
मैं हूँ मैं। हाँ ये मैं है और मैं हूँ तू।
बिकॉज अंतर देखो मोर और लेस नाम और लोगों का ये, अदरवाइज फीचर्स तो आपको पता ही है किस तरीके से इधर से इधर, इधर से इधर जो है वो आपस में मेटा खेलता रहता है फीचर्स को डालते हुए। और अभी यहाँ पे व्हाट्सएप के अंदर जो चैनल्स का ऑप्शन आ गया था उसको आप स्टोरी वगैरह पे पोस्ट कर सकते हो, मतलब बहुत ही एक वो ऐसा मिला जुला सा जाल सा बन गया है फीचर्स का, मतलब समझ नहीं आ रहा है यार। बीच में थ्रेड्स जो है वो अलग अपने एग्जिस्टेंस को ढूंढ रहा है। वैसे आप बताइए, आपकी नज़र में परफेक्ट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म कौन सा है? नीचे कमेंट करते हुए देखते हैं कि क्या पता आप कुछ अलग ही नाम बता दो। I am waiting. दोस्तों बचपन में कहावत सुनी थी कि जितनी चादर हो पैर उतने ही फैलाने चाहिए, लेकिन लगता है एलॉन मस्क के साथ भी ना ये कहावत एप्लीकेबल नहीं है, बिकॉज उनकी चादर बहुत बड़ी है, बहुत बड़ी है, बहुत ज़्यादा बड़ी है, और उसमें जो आता है ना वो सब समेट लेते हैं अपने पास में। अपने पैर तो छोड़ो, पूरी दुनिया को इकट्ठा कर रखा लगता है वहां पे। और अभी ऐसा कुछ हो रहा है टेस्ला की तरफ से, बिकॉज मतलब भाई देखो, अ, क्या बोलते हैं उसको, you know, ज़्यादा आपके पास में अगर पैसा है तो आप और पैसे को अट्रैक्ट करते हो, ज़्यादा अगर आपके पास में टेक्नोलॉजी है तो आप और टेक्नोलॉजी को अट्रैक्ट करते हो। ये जो दुनिया है ना ये कुछ ऐसे ही चलती है। और यहाँ पे यही रीज़न है कि टीएसएमसी की जो थ्री एन एम वाली प्रोसेसेस है उसको यूज़ करते हुए भी चिप्स को लगाने वाले हैं अपनी टेस्ला गाड़ियों में। तो मतलब देखो किसी और को मिले ना मिले, एलॉन मस्क को लगता है लेटेस्ट टेक्नोलॉजी ज़रूर मिलने वाली है अपनी गाड़ियों के लिए और अपनी सब चीज़ों के लिए।
Wingardium Leviosa.
बस इंतज़ार इस बात का है कि जो मैंने टेस्ला का साइबर ट्रक बुक करवाया था वो मुझे कब जाके मिलता है, बिकॉज अभी तक कोई अपडेट नहीं है दुबई में डिलीवरी का। यूएस में कुछ कुछ डिलीवरीज हुई हैं अभी। I am waiting for my Cybertruck. तो देखो जियो तो अपने चारों तरफ फैल ही चुका है, मतलब अब हम देखते हैं जियो सिनेमा के ऊपर आईपीएल और जियो का सिम यूज करते हैं, जियो का डेटा देखते हैं, मतलब ये जो चीज़ है लगता है और अलग लेवल पे आने वाली है, बिकॉज रिलायंस और वॉल्ट डिज्नी जो है वो मिलके एग्रीमेंट करने वाले हैं to create some next level of entertainment. और यहाँ पे जो डिस्ट्रीब्यूशन होगा शेयर्स का वो होगा 51% with Reliance and 49% with Walt Disney. तो ज़्यादा कंट्रोल जो होगा रिलायंस के पास में। और इनफैक्ट रिलायंस देखो जियो की अगर हम बात करते हैं तो हम किसी ऑफर की बात कैसे ना करें। अभी आ गया है यहाँ पे इनका नया न्यू ईयर ऑफर, जहाँ पे अगर आप साल भर का रिचार्ज करते हैं तो आपको 24 दिन एक्स्ट्रा मिलने वाले हैं टू एंजॉय योर सर्विसेज। तो मतलब 365 की बजाय अभी 389 डेज की आपको मिलने वाली है वैलिडिटी ऑन एनुअल रिचार्ज।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
दोस्तों फोटोशॉप में जनरेटिव एआई यूज करके कुछ लोग अपने घर बैठे बैठे मनाली का पूरा मजा उठा रहे थे, लेकिन अभी ऐसे में एआई फ्रॉम पीका लैब्स ये एक अलग लेवल का काम चल रहा है, because आप टेक्स्ट प्रॉम्प्ट से पूरा वीडियो जनरेट कर सकते हो। अभी जो है वो वेट लिस्ट चल रहा है पब्लिक का, जल्दी हम उसका एक्सपीरियंस कर पाएंगे। मतलब आप बस लिख के डालिए क्या चाहिए और सामने वीडियो रेडी होने वाला है, बहुत मजा आएगा। लेकिन ज्यादा मजा मत उठाइएगा, because अभी मीटी ने जो है वो एक एडवाइजरी इशू कर दिया है अगेंस्ट डीप फेक्स वगैरह कि भैया देखो अगर आप ऐसा कुछ बना रहे हो और कहीं पर आप पोस्ट कर रहे हो तो जो होगा जिम्मेदारी आपके ऊपर ही है। तो मतलब for basic stuff, for creative stuff it's fine, but अगर आप किसी के अगेंस्ट कुछ गलत डीप फेक बना दें तो उसका पूरा हर्जाना, पूरा भुगतान आपको ही करना पड़ेगा।
मैंने कुछ पूछा? पूछा मैंने कुछ?
दोस्तों GTA 6 को लेके बहुत सारे लीक्स निकल के आ रहे हैं, मतलब अलग-अलग लोग जो हैं वो अपने लीक पे लीक डाले जा रहे हैं। इनफैक्ट एक ऑफिस क्लीनर ने बताया कि भाई जो गेम है वो सितंबर में आने वाला है। उसने बोला कि मैंने मैप देख लिया ऑफिस में सफाई करते हुए कंप्यूटर स्क्रीन पे, मतलब समझ रहे हो आप किस लेवल की यहाँ पे लीकेज चल रही है। इनफैक्ट सोर्स कोड जो है ना वो भी अभी लीक हो गया ऐसा मालूम चलता है। मतलब पता नहीं यार क्या होने वाला है। कोई बोलता है क्रैक करना आसान होगा, कोई बोलता है नहीं होगा, कोई बोलता है जनवरी में आएगा, कोई बोलता है दिसंबर में आएगा।
भाई यहाँ पे क्या हो रहा भाई, ये कहाँ फंस गया भाई मैं?
कुल मिला के एक बात पक्की है, आप ये बात लिख सकते हैं अभी कि जैसे ही ये GTA 6 आता है, रॉकस्टार जो है ना वो बहुत ज्यादा, टेक टू स्टूडियोज बहुत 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 ज्यादा पैसे कमाने वाले हैं, because games I am sure सारे रिकॉर्ड्स ब्रेक करने वाला है। अब देखो गाइस GTA 6 के चक्कर में ना मतलब कई लोग ऐसे हाथ जोड़ के भगवान के सामने प्रार्थना कर रहे थे कि भगवान प्लीज 2024 को स्किप करवा दो, सीधा 2025 तक पहुंचा दो, because आपको गेम खेलने का बहुत ज्यादा मन कर रहा है। बट you know what, आप नहीं कर सकते, 2024 तो आएगा और इनफैक्ट आने वाला है। तो मेरी तरफ से आप सभी को wishing you a very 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 happy new year of 2024। I hope कि 2024 में हम ऐसा ही मज़ा उठाएं, ऐसा ही फन करें जैसे हमने इस साल किया। बस साल थोड़ा सा लंबा चल जाए, वरना यार पता नहीं चलता, जब शुरुआत होती है कुछ दिनों बाद याद आता है तो साल खत्म हो जाता है, और यही हर साल का चक्कर चलता रहा है अभी तक। देखते हैं अगले साल में क्या Tech मिलता है, क्या कुछ चीज़ें मिलती हैं, और मैं आपसे मिलने वाला हूँ सीधा अगले साल नेक्स्ट एपिसोड में। फिलहाल में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।